तो आएए दोस्तों, आए और आप हम चलते हैं अमबगड चौकी, जो मानपूर मोहला के पास पोड़ा से पहले है, वहाँ पे एक मुंगरा डेम है, जो बहुती सुन्दर, अच्छी जगापे है, यहापे मैं सांत वातावरान, अच्छा महाल और अच्छी जीजें भी मिलें बस आप और मैं अब सफर के लिए निकलते हैं, चलिए हेलो दोस्तों, फैनली हम अभी मगडचों के पहुँच चुके हैं, और मैं भी इस जगा से पहली बार ही आया हूँ, तो मुझे इस जगा के जानकरी तो है नहीं, एकि मेरा दोस्तों मेरा साहता है, जो इस जगा तो रहते हैं, इस जगा पर विसिट करते हैं, तो उन्हें कहा अच्छी जगा मिलेगी, कहा अच्छी घाने को मिलेगा, तब इस जगा साहत मिलके हम यहां पर कुछ खाने के लिए ले लेते हैं, और फिर यहां से अपन फिर मुंगरा जलाय साय का सफर तय करेंगे, तो ठीक है दोस्तों, फिर अब आगे मिलता हूँ आप से, दोस्तो का यहां से चाने को मिलेगी मिल कुछ ू लेक हाने फिर प्मे करेंग से, ईालके मिलेगी, क् позволी करेणा यहां से कCs इस अपने का मिले ले खोस्तों, तैसे, इस बड़ेगा हूँ धनीन अइस हैं, बढ़ेगा है आगता है कि आए, ग cereal सुएों, प्र लेक है भर श्करी झाल झाल तो आखिर कर हम दोस्तों मोंगरा बाराज जेम पहुँच चुके हैं जो राजनान गाउंजीले में स्थीत है वो कहते हैं ना दोस्तों जब तक मुश्किलों से लड़ेंगे नहीं जीत तक पहुँचें कैसे उसी तरह हमने भिलाई से अपना सफर सुरू किया था और तुरे चार घंटे बाद अभी हम मोंगरा बाराज जेम पहुँचे हैं और हमी नहीं दोस्तों यहां पे हमारे राज्य के कोने कोने से यहां तक कि यहां पे एक महराश्ट के गाड़ी भी खड़ी है और अब राज्य के बाहर से भी लोग आते हैं तो कि यह टेम मानिय का दोस्तों यह टेम बहुत ही बड़ा है और सड़नली हमारे चत्तिस ग्रव में इतना पानी गिरा है करके यह टेम अभी पूरी तरह से भरा हुआ है दोस्तों ठीक है दोस्तों तो अभी हम दोस्तों मौंगरा बाराज डेम के गेट के जश्ट उपर है और अभी हम यहां से इसके अंतिम छोर जो जंगल से जुड़ा हुआ है उस से जा रहे हैं क्योंकि मैं वैसा दोस्तों अन से ही शुरवात करता हूँ और अभी मेरे यहां के गावालों से बात हुई उन्होंने बताया कि यहां पे जंगलों में से भालू भालू बहुती ज्यादा मात्रा में पा जाते हैं तो हम दोस्तों पहले जंगल की और जाओंगा उसके बाद फिर वहां से रिटान आके यहां पे मौंगरा का उध्यान भी है नीचे बड़ बड़ा गेट है उस और जा हुआ है जहां से हम दिली को उत्पादन भी करते हैं तो मैं सोच रही हम देम नदिया तो बहुत जगव घुमते ही रहते हैं पहले यहां के जंगलों करना जारे लेते हैं उसके बाद देम तो हमारे सामें है पुरी रात बाकी अभी तो दुपाहर का टाइम है तो चलिए प आपको सच बता हूं बहुत ज्यादा ही घना है उसको तोड़ के खालेगा यहां से किड़ा निकाल लेगा वैसी वाली फिलिंग आ रही है कोई जानवन मिल जाते हैं फिर मार के खावी लेता हूं तो चोड़ो दोस्तों पहले घुम लेते हैं फिर चलते हैं कहीं कि पता है कि अधिश्य के पास निकलेंगे जा घूड़ जंगल में निकलेंगे और समय तो बहुत है आखिर घूमना तो है जिन्देगी का इंजोई सबसे बहुत जोरी चीज़ है दोस्तों चलिए आईए आई में देख रहे हो दोस्तों यह डेम का साइस देखो इतना बड़ा डेम है यह तो सकते हिस पानी मगर मच्छो शार्क हो तोकि इतना बड़ा डेम है अगर एक मघर मच्छे यह शार्क भी छुपा होगा ना तो हमको दीखेगा नहीं हुद कि बहूत और बहुत और बहुत ही बड़ा डेम है अभी तो में डेम के पास दाना नहीं है फिलाल जंगलों करना जा रहे हैं पहले जंगल चले जाते हैं फिर डेम तो घुम नहीं है दोस्तों देखो हम कहा भी बहुत सुभा मलब सुभे साथ याण भी से निगले थे तो कि मैं रहता हूं दूर कर भिलाई में और वहां से फिर सुभे सुभे आया फिर यहां से नानगाउं आया नानगाउं फिर अंबगड़ चौंकी तो क्या भूख बहुत लगी है और मेरे दोस्त लोग जो मुझे अच्छे सा जानते हैं मैं बहुत बड़ा भुक्कड इंसान है तो मैं सोच रहा था पहले कुछ खा लेते हैं फिर तो डेम बचाई है रास्ते हैं रात का सफार है और आपको बता देता हूं कि और रहएपूर में लगा ना के नान गाओं में तो नान गाओ में पूरी रात और पूरी दिन का समय है पर चलोग कुछ खाने के क्लिए जगह देख लेते हैं तो आगे चलते रहेंगे बंतेरों क्या मेरे दोस्त लोगों आगे जगा खूज लिया है सायड वल उनके पास चलते हैं फिर कुछ खाएंगे इसरे निकलेंगे तो दोस्तो चलो आप कुछ खाय लगते हैं फिर करते हैं आगे की बाते चलो अब लोग उससाइट के जंगल से आचुके हैं जंगल दिख रहे हैं आपको वह बहुत ही बड़ा जंगल है आपको जोटा बटा रावल मोंगरा बैराज राज जो दोस्तों आपको बैटर प्लेस यहां बहुत सारी हैं देखोंगे तोसरे बहुत सारा डेम है नदियां बनती है लेकिन आपको लगता होगा कि ये वीडियो में हुछ छोटा भीखरा होगा लेकिन दोस्ते वीडियों बहुत ही बड़ा है आप अगर देखेंगे ना तो खत्रे की निशान से बिल्कुल आही चुका ही बस थोड़ा ही बचेगा फिर ये खत्रे से बार हैं ये गेट ह अगर देश गेट को एक सथ हम खोल देंगे ना तो शायद गाउं एक नहीं चार या पाँज गाउं बह जाएंगे कितना सारा पानी है इसके अंदर अभी और सटनली आप जानते हैं कि हमारी शत्रीस घडजेले में अभी कितना पानी गिरा है इतने सेंटीमेटर वर्सा और जाए दूर भी नहीं है पानी यहीं पास महीं है और आप देखेंगे ना तो आपको शाथ भाई जूम करके हमारे भाईयों को दिखाओ कि वहां पर चुडिया का घर है बहुत सारे चुडिया का घर है पड़े मोड़ी आपको लग रहा होगा कि थोड़ा मोड़ा है तो यह प्रणा के टूरिज्मों को बढ़ाने के लिए बना हुआ है और देखेंगे था हमारी गौम आता है हमारे बक्रिया भी यहां पर घुमने के लिए हुई है मैं गौम आता से असिरवाल ले लिखता हूं कि मेरा मेरा पहला वीडियो था लेकिन देखो गौम आता भी डर गई सैतान दिखा हूं कि दोस्त मैं लेकिन यार मेरे दोस्त लब मुझे बोलते है कि तू हीरो तो नहीं है लेकिन दिख सकता है बाके दोस्त अभी तो मौंगरवाज का सबर बाकी है चलिए हम थोड़ा और आगे चलते हैं मैं आपको थोड़ा इसके इस ट्ट जो गारण बना ह जो गेट है उसके थोड़ा और पास ले जाता हूं आपको ठीक है दोस्तों थोड़ा दर बाद आपको फ्री हैं पर मिलता हूं दोस्तों ये है मौंगरवाराज का मौंगरवाज उद्व्यान त्यादा बड़ा तो नहीं है लेकिन आप अपने परिवार के साथ अपने फैमली के साथ आ सकते हैं यहां बैठने के लिए बना हुआ है अच्छे पेड़ है और ज्यादा तो बड़ा नहीं है लेकिन अपने दोस्तों के साथ अपने मित्रों के साथ जिनकी गल्फेंड अपनी गल्फेंड के साथ लोग तो पता नहीं मेरे को लोकी ने पेल बहुत अच्छा लग रहा है मेरे को सोच यहां दो तीन तो घर ले जाओं अपनी कि अगर दोस्तों यह बना हुआ बैठने के लिए यहां पर एक दो तीन और मेठे को मिला के चार जगाए बैठने का है इसे यहां पर हर जग अलगी वीवी उसी दिखते हैं यहां पर मोंग्रा उद्यान लेकिन यह बैस्ट वीव है पूरी तरह से पूरा आगे तक सभी तरफ से दिखेगा यहां से सुरू हुई है यहां पे गेट है वहां पर आगे जाएंगे तो जंगल है वहां पर पहाड है तो सफाई जोरी प्रिया दोस्तों मेरा अच्छो दाना कि आप किसी को ज्यान में जाते हैं तो सफाई जोरी करिए दोस्तों क्योंकि एक चोटी सफाई साय किसी चीज के लिए अच्छी हो सकती है और देखिया पर कितना कच्रा फिला होगा है मैं ज्यादा तो नहीं लेकिन थोड़ा बहुत तो सभी करी सकता हू क्या बादा दोस्तों हमारा च्छोटा साय हो किसी एक अच्छे जगा को साफ कर देवे तो यह है सबसे बहत्रे इन व्यूंग्रा बैराज का ठीक है दो अब इसकी निचे हम निचे यहां पर निचे गेट पर चलते हैं और यह हमारा लाश्ट रहेगा उसके बाद फिर हम अ पर आगे गेट के बाद चलते हैं इस दोस्तों आप देख रहे हैं यही है नंगरा बाराज देम का गेट आपको लग रहा होगा यह वीडियो में व्यासे कि बताएं आपको पता ही है यह वीडियो में बहुत ही चोटा है लेकिन एक्ट्वल में भी गेट बहुत ही बड़ा है अब जैस सब्सक्राइए कि फिलाल पानी अब दो फसले करनी इसे करन डेम को बंद कर दिया गया है और सिब्सक्राइए कि इस साल में दो फसल लेना है और आपको पता ही है यह देम बहुत बड़ा है और आपको लग रहा हो कि थोड़ा बहुत गहराई है लेकिन इसे गहराई देखेंगे ना तो बहुत नीचे है अब गहराई दिखा दूसर को हमारे यह बहुत ही ज़ादा गहरा है और अगर आप इस साइड एंगल अगर आप फुवाल एंगल देखेंगे ना पत्थरे हैं पानी हैं पानी तो हई है और घास है पेड़ हैं पौधे हैं और लवर्स हैं जो यहां पर घुमने आए हैं क्य दोस्तो देखो यह हमारा अब हम भाराज जेम का लास्ट है अब यह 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 त है अब इसके बाद हम अपने घर चर पा स्तान करेंगे दोस्तो मैं लाइफ को हमेशा एक उंज़वाय करना चाहता हूं यह वीडियो बनाने का मेन है कि मैं एक नही शुरुवात करना चाहता और मेरे दोस्त हमेसा मुझे कहा था, कि जिन्देगी एक अच्छी तरह जीने का नाम, इसको आप जितना सह जी सके उथना अच्छा जी हैं, आपका जो मन है, आपको जो करने का मान है, वो करें, तो मेरा मन क्या हमेसा धुनने को गड़ता है, हमेरे दोस्त लोग कहते हैं, कि तो मन है हमेशा वही करना चाहिए दोस्तों यह मेरा पहला वीडियो है जो मैंने राजनान गाउं जीले कि अंबागड चौंकी छेत्र के मोंगराब राजने बनाया है और मैं इस पहले वीडियो के साथ आपका साथ आपका सपोर्ट चाहूंगा तो प्लीज दोस्तों ज्याद बिल्कुल जैसे ही कि अब मैं और भी वीडियो बनाऊंगा तो दोस्तों आपको सपोर्ट चीए होगा तो प्लीज इस वीडियो को सब्स्क्राइब जोरू करिएगा ठीक है ठांक्यों दोस्तों बाए